Hello guys, welcome to the car show. आज आपके सामने है ऑल न्यू 2023 Mahindra Thar, जो कि आप देख रहे हैं अपने सामने दोनों ही ब्लैक कलर्स के अंदर। एक है इस कार का बेस वेरिएंट और एक है इसका बिल्कुल टॉप एंड वेरिएंट। यहाँ पर जो इसका बेस वेरिएंट है वो है AX option और इसका एक्स शोरूम प्राइस है 9.99 लाख रुपीस और साथ ही में इसके खड़ा टॉप एंड वेरिएंट जिसका कि ना एक्स शोरूम प्राइस है 16.49 लाख रुपीस। तो इन दोनों Thars के अंदर अराउंड 6.5 लाख रुपीस का आपको यहाँ पे एक्स शोरूम प्राइस डिफरेंस देखने को मिल जाता है। आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले कि यहाँ पे ऐसे क्या क्या मेजर डिफरेंसेस है दोनों के अंदर जिनकी वजह से इतना ज़्यादा यहाँ पे प्राइस गैप देखने को मिल पा रहा है। तो सबसे पहले तो आप यहाँ पे दोनों का ही फ्रंट प्रोफाइल का लुक देख सकते हैं। फ्रंट पे ना आपको यहाँ पे AX variant के अंदर एक चीज़ मिसिंग लगेगी, वो है इसकी फ्रंट फॉग लाइट्स। यहाँ पर ना AX variant के अंदर आपको फॉग लाइट्स ऑफर नहीं की जा रही हैं, जो कि आपको यहाँ LX variant के अंदर मिल जाती है। बाकी फ्रंट प्रोफाइल आप यहाँ पर देख सकते हैं, कुछ ऐसा ही आपको यहाँ पे कंप्लीट देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको हेलोजन लाइट्स इसमें ऑफर की जाती है। यहाँ पे आपको पार्किंग लाइट भी इसमें हेलोजन में ही दी जा रही है। नीचे आपको साइड टर्न इंडिकेटर मिल जाता है। ग्रिल कुछ इस तरह की है, Mahindra का लोगो, Thar की बैजिंग आपको यहाँ मिलेगी। इधर की अगर बात करें तो यहाँ पे हेडलैम्प यूनिट बिल्कुल सेम है, बट यहाँ पे आ चुकी है LED DRLs, जिसका कि डिफरेंस आप यहाँ पर क्लियरली देख सकते हैं। बाकी साइड टर्न इंडिकेटर बिल्कुल सेम हेलोजन में है, फॉग लाइट्स इसके अंदर एड ऑन हो गई हैं। और इंजन की अगर बात करें तो यहाँ पर जो बेस वेरिएंट है ना इसका, इसके अंदर आपको यहाँ पर इसमें मिल जाएगा 1.5 लीटर का डीजल इंजन और टॉप एंड वेरिएंट अभी आप देख रहे हैं 2.2 लीटर के डीजल इंजन के साथ। तो एक ये भी रीज़न है इनके प्राइस गैप का। यहाँ पर जो आपको इसके अंदर 1.5 लीटर का डीजल इंजन मिलता है ना, वो वही सेम इंजन है जो कि आपको XUV 300 के अंदर भी देखने को मिल जाता है। ये इंजन है इस कार के अंदर प्रोड्यूस करता है अराउंड 117 PS की पावर और 300 न्यूटन मीटर्स का टॉर्क। बाकी ये सिर्फ आपको मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ ही इसमें मिलने वाला है। और अगर बात की जाए ये वाली Thar की, तो इसके अंदर आपको यहाँ पर इसमें मिल जाता है 2.2 लीटर का डीजल इंजन, जो कि ना 130 PS की पावर और 320 न्यूटन मीटर्स का टॉर्क जनरेट करता है ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन के साथ। ये अभी आप ऑटोमेटिक वाली देख रहे हैं, बाकी मैनुअल के अंदर टॉर्क बिल्कुल सेम है दोनों Thars का, जो कि है 300 न्यूटन मीटर्स का। इंसुलेशन वगैरह आपको किसी वेरिएंट के अंदर इसमें नहीं मिलने वाली है। बाकी ये आ जाती है 6 स्पीड मैनुअल और 6 स्पीड ऑटोमेटिक गियर बॉक्स के साथ, और 1.5 वाली आपको सिर्फ और सिर्फ मिलेगी 6 स्पीड मैनुअल गियर बॉक्स के साथ। बाकी पेट्रोल ऑप्शन भी आपको यहाँ पे Mahindra Thar के अंदर मिल जाता है, जो कि है 2.0 लीटर का M stallion petrol. And अगर जो ये 1.5 लीटर वाली रहने वाली ये आएगी सिर्फ 4x2 के अंदर, एंड ये Thar आ जाती है 4x4 के अंदर। तो इस वजह से यहाँ पे इतना ज़्यादा मेजर प्राइस गैप है। बाकी फीचर्स के अंदर भी काफ़ी ज़्यादा फर्क है, जिसके बारे में हम डिटेल में बात अभी करने वाले हैं, तो ज़रूर से ना वीडियो को लास्ट तक देखें। बाकी ना वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा आपकी कार के लिए एक बहुत ही बढ़िया कार परफ्यूम के बारे में, जो कि है Involve One का स्नोफॉल कार परफ्यूम। यार जैसे कि आप देख सकते हो गर्मी कितनी ज़्यादा बढ़ चुकी है, तो इसको ना कि यार कार के अंदर ज़रूर से लगा लो। यहाँ पर आपको इसके नाम से पता लग पा रहा होगा कि ना आपको यहाँ पर एक ठंडक भरा सा एहसास मिलने वाला है इसको कार के अंदर लगाने के बाद। ये perfume easily around 2 to 3 months तक लास्ट भी कर जाता है। एंड सबसे खास बात यह है कि ये एक मेड इन इंडिया प्रोडक्ट है, तो ज़रूर से इसे बाय करें। लिंक आपको इसका नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बाकी अब बढ़ते हैं इनके साइड प्रोफाइल की तरफ एंड देखते हैं कि साइड में क्या क्या डिफरेंसेस आपको देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पर आपको इस टॉप एंड वेरिएंट के अंदर मिल जाते हैं 18 इंचेस के अलॉय व्हील्स, जो कि कुछ इस तरह के डिज़ाइन के साथ आते हैं। Mahindra का नया लोगो आप इनके सेंटर में देख सकते हैं। टायर प्रोफाइल आपको यहाँ पर इनके अंदर मिल जाती है। 255 65 R18 front two disc brakes आपको मिलेंगी। इस साइड पर आपको यहाँ पर इसमें मिल जाता है 16 इंचेस के स्टील व्हील्स एंड यहाँ पर आपको टायर प्रोफाइल मिलती है 245 75 R16 front two disc brakes आपको यहाँ पे मिल जाएंगी। साइड टर्न इंडिकेटर दोनों की आपको यहाँ पे फेंडर लाइनिंग के ऊपर दिया जा रहा है। बाकी यहाँ पर आपको इसमें मिल जाती है Thar की बैजिंग। इस साइड पर आपको यहाँ पर कुछ भी नहीं दिया जा रहा है। इधर आपको एंटीना मिलेगा टॉप एंड वेरिएंट के अंदर, जो कि मैं आपको यहाँ पर इसमें दिखा देता हूँ। ये वाला एंटीना आपको यहाँ मिल जाएगा। एम हॉक 130 की यहाँ पर बैजिंग है, उसके अंदर आपको कोई भी बैजिंग नहीं मिलेगी क्योंकि वो है 1.5 लीटर वाली Mahindra Thar. यहाँ पे Thar आप यहाँ पे देख सकते हो ORVMs के ऊपर। इसके अंदर आपको यहाँ पे ORVMs को बिल्कुल अपने हाथ से एडजस्ट वगैरह करना पड़ेगा। इसके अंदर आप यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिकली इसे एडजस्ट कर सकते हैं, बट फोल्डिंग ऑप्शन वगैरह आपको यहाँ नहीं मिलेगा। बाकी यहाँ पे भी डिफरेंस है, यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका फुट स्टेपर कुछ इस तरह का आपको यहाँ मिल जाता है और इसके अंदर आपको प्रॉपर तरीके वाला इसमें दिया जा रहा है। एंड बाकी दोनों ही हार्ड टॉप वेरिएंट्स अभी आप देख रहे हैं, जो कि मैं आपको यहाँ पे क्लियरली दिखा देता हूँ। दोनों हार्ड टॉप में ये रहने वाली है Mahindra Thar. यहाँ पर आपको इसमें मिल जाएगी 4x4 की बैजिंग एंड ये वाली Thar के ना साइड पे आपको यहाँ पे कोई भी बैजिंग नहीं मिलती है क्योंकि ये है 4x2 Mahindra Thar. बाकी ओवरऑल साइड प्रोफाइल का आपको यहाँ पे 4x2 का कुछ ऐसा कंप्लीट देखने को मिल जाएगा। और ना अब एक बारी मैं आपको यहाँ पर ये वाली Thar का भी कंप्लीट साइड प्रोफाइल का लुक दिखा देता हूँ। और ये वाली Thar का कुछ ऐसा आपको यहाँ पे कंप्लीट देखने को मिल जाता है। पीछे आपको यहाँ पर ना इसमें रियर डिफॉगर दोनों के अंदर ही मिल जाते हैं, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। बेस वेरिएंट के अंदर भी आपको ये चीज़ मिल रही है। स्पेयर व्हील कुछ ऐसा है, यहाँ पर इसमें अलॉय व्हील है। टेल लैंप्स आपको यहाँ पे बिल्कुल सेम मिलेंगी जो कि है LED के अंदर। बाकी दो पार्किंग सेंसर्स और रिफ्लेक्टर्स आपको नीचे इसके बम्पर्स पर मिल जाते हैं। एंड जैसे कि ये मैनुअल वेरिएंट है तो यहाँ पे कोई भी इसमें बैजिंग नहीं मिलेगी। ये वाली ऑटोमेटिक Thar है तो इसके अंदर आपको यहाँ पर इसमें बैजिंग मिल जाती है। बाकी अगर आप इसमें मैनुअल लेंगे तो उसके अंदर आपको यहाँ पे भी कोई बैजिंग नहीं मिलेगी। और अब बूट चेक कर लेते हैं तो कुछ इतना आपको यहाँ पे बूट इसमें मिलने वाला है। कुछ ऐसे ही ओपन होगा, फिर आप ये वाला ग्लास ऐसे ओपन कर सकते हैं। स्टोरेज स्पेस यहाँ पे काफ़ी कम है जो कि आपको पता ही है। बाकी रियर सीट्स आप यहाँ पे फोल्ड कर सकते हैं अगर आप चाहते हैं एक्स्ट्रा स्टोरेज स्पेस। बाकी ओवरऑल डैशबोर्ड लुक आपको यहाँ पे कुछ ऐसा मिलने वाला है यहाँ से। और इसको अब करते हैं बंद एंड चेक कर लेते हैं यहाँ पर Thar 4x2 base variant का बूट। तो बिल्कुल ही सेम है, कोई डिफरेंस नहीं है। यहाँ पे टेल गेट में भी, यहाँ पे भी कोई भी डिफरेंस आपको यहाँ पे नहीं मिलने वाला है। बाकी यहाँ से ऐसा कुछ आपको कंप्लीट लुक देखने को मिलेगा। और ना अब चलते हैं इनके अंदर एंड चेक करते हैं अंदर क्या क्या डिफरेंस आ जाता है दोनों Thars के। तो पहले अब हम चलेंगे यहाँ पर 4x2 वाली Thar के अंदर एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ ऐसा आपको यहाँ स्टेपर मिलेगा इसमें। कि ऐसा कुछ यहाँ का डोर पैड रहने वाले, यहाँ पे आपको कोई भी कंट्रोल्स वगैरह इसमें नहीं मिलता। स्टोरेज स्पेस, Thar की बैजिंग, बॉटल होल्डर मिल जाता है। बाकी सीट्स आप यहाँ पे मैनुअली एडजस्ट वगैरह कर सकते हैं। हाइट भी आप इसके एडजस्ट कर पाएंगे बेस वेरिएंट के अंदर ही। एंड ऐसा कुछ आपको यहाँ पे डैशबोर्ड लुक इसका मिल जाएगा।
और ना गाइस, अब मैं आ गया Thar के अंदर एंड वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है ज़रूर से वीडियो को लाइक कर दो, साथ ही साथ चैनल को भी सब्सक्राइब कर दे एंड सब्सक्राइब या ज़रूर कर देना, हमारे बहुत ही जल्द 100K पूरे होने वाले हैं। बाकी अगर बात करें इसकी कीज़ के बारे में तो ना यहाँ पर आपको इसके अंदर एक इसमें रिमोट कीज़ मिल जाएगी और एक आपको यहाँ बिल्कुल नॉर्मल कीज़ में दी जाती है। बाकी इसको फिलहाल यहाँ पे कर देते हैं इंसर्ट एंड बात कर लेते हैं इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की। तो ना यहाँ पर आपको इसके अंदर कुछ इस तरह का वाइट एंड रेड इल्यूमिनेशन के साथ पूरा इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर ऑफर किया जाने वाला है इस वेरिएंट के अंदर। एंड यहाँ पर आप स्टीयरिंग व्हील देख सकते हैं, कोई भी कंट्रोल्स वगैरह आपको यहाँ नहीं मिल रहे हैं। Mahindra का नया लोगो आपको मिल जाएगा। यहाँ पर MID screen और ऑटो इंजन ऑन ऑफ के स्विचेस मिलते हैं। हेडलाइट लेवलर है यहाँ पे, नीचे आपको खाली स्पीकर की इसमें जगह मिलेगी। बाकी ओवरऑल डैशबोर्ड लेआउट आपको यहाँ पे कुछ ऐसा कंप्लीट देखने को मिल जाता है। सेंटर में ना यहाँ पर इसके अंदर कोई भी स्क्रीन भी ऑफर नहीं की जा रही है। दो AC vents मिल जाएंगे, मैनुअल AC controls है। इसका ये वाले बटन बिल्कुल ही सेम है दोनों Thars के, आप देख सकते हैं। हज़ार्ड लाइट का switch, traction control, hill descent control, car lock unlock का ऑप्शन आपको यहाँ मिल जाता है। सेफ्टी के अंदर आपको यहाँ पे दोनों ही Thars के अंदर दो एयर बैग्स मिलेंगे, ABS DBD मिलेगा, ट्रैक्शन कंट्रोल मिल जाएगा, आइसोफिक्स सीट माउंट्स हैं और साथ ही हिल डिसेंट कंट्रोल भी आपको यहाँ दोनों Thars के अंदर मिल जाता है। बाकी यहाँ पर कुछ इतने साइज का आपको ग्लव बॉक्स मिलता है। यहाँ पे पावर विंडो के स्विचेस है, यहाँ पे खाली जगह मिल जाएगी आपको गियर बॉक्स के आगे ना। तो 4x4 के अंदर यहाँ पे पूरा 4x4 का लेवल है। रिवर्स गियर लगाने पर आपको यहाँ पे सेंसर्स का डिस्प्ले मिल जाता है MID screen के अंदर। ऊपर है manual day night IRVM, sunshade के अंदर वैनिटी मिरर है। बाकी सेटअप आप यहाँ पे देख सकते हैं। स्पीकर्स वगैरह इसके अंदर ना यहाँ पे कुछ भी आपको नहीं मिलने वाले हैं। बाकी यहाँ पे रूफ लाइट है जो कि LED में, एंड उस Thar के अंदर आपको स्पीकर्स वगैरह मिल जाएंगे। सीट्स बिल्कुल ही सेम है एंड इनफैक्ट मैं कहूँगा यहाँ पे बेस वेरिएंट के अंदर पूरी लेदर वाली ही आपको ऑफर की जा रही है। आप देख सकते हो प्रॉपर आपको लेदर वाली ही पूरा ट्रीटमेंट सब मिल रहा है यहाँ पर। रियर सीट्स कुछ ऐसी कंप्लीट मिल जाएंगे, आइसोफिक्स सीट माउंट्स हैं यहाँ पर और यहाँ पे ऐसा कुछ यहाँ का कंप्लीट इसका सेटअप रहने वाला है। और अब चलते हैं 4x4 वाली Thar के अंदर एंड वहाँ देखते हैं कि वहाँ पे क्या कुछ ऑफर किया जा रहा है इसके एडिशन में। तो ये है गाइस 4x4 Thar and यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे पहले तो ना डोर पैड पे यहाँ पे आ गया ORVM का एडजस्टर, जो कि मैं आपको बता चुका हूँ कि इलेक्ट्रॉनिकली एडजस्ट आप इन्हें कर सकते हैं। सीट्स वही हैं। बाकी यहाँ पे आप देखो कि यहाँ पे ना फैब्रिक ऑफर किया जा रहा है, यहाँ सेंटर में साइड पे लेदर है। ये वाली Thar के अंदर यहाँ पे भी ऊपर भी लेदर ही है। बाकी ये सीट कवर्स वगैरह एडिशनल नहीं लगे हुए, पता नहीं अब क्या सिस्टम है बेस वेरिएंट के अंदर। मेरे हिसाब से ज़्यादा अच्छी सीट्स दे रहे हैं इसके कंपैरिजन में, या फिर हो सकता है ये 2022 मॉडल हो तो 2022 में ऐसी कुछ सीट्स हो एंड वो लेटेस्ट 100% अभी आया हुआ है तो वो 2023 ही है। लेटेस्ट अपडेट जो भी होगा मैं आपको आगे फिर कभी वीडियो बना के बता दूंगा। बाकी यहाँ पर आप देख सकते हैं कंट्रोल्स वगैरह, AC vent है। चीज़ आपको यहाँ पे सेम ही ऑफर की जाती है जैसे कि आपको वो वाली Thar के अंदर मिलती है, एक आपको रिमोट मिलती है, एक आपको नॉर्मल वाली इसमें दी जा रही है। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आप यहाँ पर इसका देख सकते हैं, कुछ इस तरह का आपको same white and red illumination के साथ ऑफर किया जा रहा है। Thar की बैजिंग आ गई है। Steering mounted controls, cruise control इसके अंदर आ रहे हैं। इधर आपको यहाँ पे मीडिया एंड टेलीफोनी कंट्रोल्स भी मिल जाएंगे। बाकी ओवरऑल डैशबोर्ड लेआउट कुछ ऐसा है। स्क्रीन आपको यहाँ पर फिर 7 इंचेस की ऑफर की जा रही है, जिसके अंदर के एंड्रॉइड और एप्पल कारप्ले दोनों ही मिल जाएंगे। और आपको यहाँ AM FM Bluetooth और USB भी मिलता ही है। एंड इसके अंदर ना आपको यहाँ पे एडवेंचर के अंदर ऑन रोड ऑफ रोड सब कुछ ऑप्शंस वगैरह मिल जाता है, जो कि आप यहाँ देख सकते हैं। बाकी कार के रिलेटेड भी आप यहाँ पे सभी की सभी इसके अंदर इन्फॉर्मेशन चेक कर सकते हैं। टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम वगैरह सब कुछ इसके अंदर आ रहा है। एंड अगर बात करें इसके नीचे तो यहाँ पे AC vents है, AC controls है। बाकी सेटअप आप देख सकते हैं कुछ ऐसा मिल जाता है। यहाँ पर ना इसका ये है 4x4 का लिवर एंड इसमें ऐसे कुछ आप 4x4 लगा सकते हैं। 4 हाई में ये चली गई है एंड इंडिकेशन यहाँ पर आ गया इसका MID screen के अंदर। बाकी यहाँ पे USB के पोर्ट्स है, 12 वॉट्स का पावर सॉकेट है, उसके अंदर आपको ये पोर्ट्स वगैरह उसमें नहीं मिलते हैं। बाकी पावर विंडोज़ आपको दोनों में मिलती हैं। यहाँ पे क्रोम एड ऑन हो चुका है, यहाँ पर इसके अंदर क्रोम एड ऑन हो चुका है, जो कि आपको Thar के अंदर नहीं मिल रहा था। बाकी ऊपर यहाँ पे स्पीकर्स आ गया, ट्विटर्स आ गया, नीचे भी वहाँ पे भी इसमें स्पीकर्स आ गया। रूफ लाइट आपको सेम वही दी जा रही है LED के अंदर वाली। बाकी बैक सीट कुछ ऐसी है, यहाँ पर सेम बैक सीट एक्सपीरियंस आपको यहाँ पर सेम ही मिलने वाला है। ये हैंडल्स वगैरह इसके अंदर आ रहे हैं, वो Thar के अंदर ये चीज़ नहीं देखने को मिल रही थी। बाकी यहाँ पे प्रॉपर कवरिंग है ना, देखो ऊपर वाला पार्ट ये प्रॉपर इसके अंदर कवर्ड है। वो वाली Thar के अंदर ना आपको ये कवरिंग इसमें नहीं मिलेगी। एक बार मैं आपको वहाँ पे भी दिखा देता हूँ, वहाँ पे किस तरह का आपको सिस्टम सा मिलेगा। तो ये आप देख सकते हैं 4x2 वाली Thar, इसके अंदर ना आपको यहाँ पर इसमें कवरिंग नहीं मिलेगी, इसके अंदर प्रॉपर ही आपको वो रॉड, क्लियरली रॉड ही दी जा रही है, कवरिंग वगैरह इसके ऊपर आपको नहीं मिलेगी। साथ ही ग्रैब हैंडल वगैरह भी इसमें नहीं है। बाकी 4x2 वाली Mahindra Thar के अंदर भी ना LX variant आता है, जो कि ये वेरिएंट है, एंड वो इस AXO variant से 1.5 लाख रुपीज़ आपको एक्सपेंसिव पड़ने वाला है। उसकी एक proper detail walk round video मैं ऑलरेडी चैनल के ऊपर पोस्ट कर चुका हूँ वाइट कलर के अंदर, जो कि है। लिंक आपको उस वीडियो का नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आप मतलब कुछ ऐसे फीचर्स चाहते हैं कम प्राइस पॉइंट पे, मतलब 11.49 लाख रुपीज़ उसका एक शोरूम प्राइस है, तो वो भी काफ़ी ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी है। बाकी ये वाली Thar तो है ही 9.99 लाख रुपीज़ पे आपको Thar मिल रही है, तो मैं तो इसको भी काफ़ी ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी कहूँगा। मतलब ये उन लोगों के लिए जो लोग पूरी अपने हिसाब से कस्टमाइज़ कराना चाहते हैं, प्रॉपर अलॉय, प्रॉपर स्क्रीन वगैरह अपने हिसाब से जो कस्टमाइज़ कराना चाहते हैं ना, उन लोगों के लिए ये वाली Thar. बाकी जो चाहते हैं कि हमें को स्टॉक ही पसंद आई ऐसी कुछ रहे, तो 1.5 लाख रुपीज़ एक्स्ट्रा पे कर कर आप वो वाली भी ले सकते हैं। बाकी जिनको चाहिए ये वाला बैज अपनी Thar के ऊपर, जो कि है 4x4 और साथ ही पीछे चाहिए ऑटोमेटिक, उनको यहाँ पर निकालने पड़ेंगे इस Thar के लिए 16.49 लाख रुपीस एक्स शोरूम। ये बात कर लेते हैं यहाँ पर कि आपको कौन सी Thar इनमें से लेनी चाहिए। तो यार देखो, अगर आपकी ऑफ रोडिंग वाली रिक्वायरमेंट्स है तो सीधी सीधी बात है 4x4 ही आपके लिए बनी है। बाकी अगर आपको थोड़ी बहुत ऑफ रोडिंग करनी है, बाकी लोकल सिटी में ही चलानी है, इतना कोई खास आपको रफ यूज़ नहीं करना है, तो ये वाली Thar भी काफ़ी ज़्यादा कैपेबल है। इसके अंदर आप बहुत ईजिली रफ पैचेस आराम से निकल सकते हो। इसके अंदर आपको प्रॉपर ऑफ रोड कैपेबिलिटीज़ मिलेंगी, इसके अंदर आपको रफ रोड कैपेबिलिटीज़ मिलेगी। तो ये मोटा मोटा डिफरेंस है दोनों थार्स के अंदर, base variant versus top variant. अभी आपने देखा।
आपको ओवरऑल कौन सा वेरिएंट ज़्यादा बढ़िया लगा मेरे को नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताना। और ना साथ ही आपको नीचे कमेंट सेक्शन में लिंक मिल जाएगा इन्वॉल्व वन के स्नोफॉल का परफ्यूम का, जिससे कि जाकर आप ज़रूर से बाय कर लें। बाकी तो गाइस ये थी complete video. I hope you all enjoyed this video. Please share it with your friends and family. And अगर आप ऑन रोड प्राइस की बात करें तो चंडीगढ़ में ना ये वाले Thar का आपको ऑन रोड प्राइस पड़ने वाला है कहीं ना कहीं अराउंड 11.25 लाख रुपीस और इस Thar का आपको पड़ने वाला है 18.50 लाख रुपीस। बाकी ओवरऑल अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो ज़रूर से वीडियो को लाइक कर दें और साथ ही साथ चैनल को भी याद से सब्सक्राइब कर देना। Thank you.